इंडी गठबंधन की जीत के दावों का सवाल का बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष jp nadda ने जवाब दिया। News18 से बातचीत के दौरान बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष ने गठबंधन को आड़े हाथ लिया। यूपी में दो लड़कों का भी उन्होंने जिक्र किया और कहा कि दो लड़कों की पहले भी फिल्म फ्लॉप हो चुकी है। रात 8 बजे देखिए पूरा इंटरव्यू।
आजकल विपक्षी नेता कई सेफोलॉजिस्ट बन गए हैं। मैं एक एक करके नाम लेता हूं। अखिलेश कहते हैं कि बीजेपी को 140 सीटें मिलेंगी, राहुल गांधी 150, केजरीवाल 220, मल्लिकार्जुन खड़गे ने दावा किया है, उन्होंने बोला Congress की 270 आ रही हैं। और एक नेता तो ऐसे हैं, मैं उनका नाम क्या लूं, वो पहले सेफोलॉजिस्ट थे, फिर एक पार्टी में गए, वहां से लात पड़ी तो बाहर आ गए। हालांकि वो दबे शब्दों में कह रहे हैं कि एनडीए 260-70 पे पहुंच सकता है। तो मतलब ये सारे आंकड़े मैंने आपके सामने रखे हैं, आपका टेक क्या है?
ऐसा है, ये कोई इन्होंने कोई जमीन और धरती से कनेक्टेड लोग नहीं है। मैं बहुत जिम्मेवारी के साथ कह रहा हूं, ये अपने खुशनुमा इनको रखने वाले लोगों के साथ घूमने वाले लोग हैं और वो इनको गलतफहमी में रख, रखने वाले लोग हैं और इनमें भी कोई एकमतता नहीं है। यानी you can understand the seriousness with what seriousness they are talking. इनकी इच्छा है कि बीजेपी अच्छा ना करे, तो मुंगेरीलाल के हसीन सपने ये देखते हैं।
अखिलेश जी ने तो एक रिपोर्टर को कहा कि उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी और कांग्रेस की, यानी दो लड़कों की जोड़ी की 79 सीट्स आएंगी, एक बनारस उन्होंने बोला, उन्होंने कोट अनकोट क्योटो की सीट हो सकता है बीजेपी जीत जाए।
ऐसा है, मैं उसमें भी कहना चाहूंगा, यही दो लोगों ने एक फिल्म बनाई थी ना 2017 में, और फिर वो फ्लॉप हुई थी, बुरी तरीके से फ्लॉप हुई थी, और फिर ये बिछड़ गए थे। फिर दो भाई वापस मिले हैं आपस में, दोनों शहजादे। ठीक है, गम भुलाने के लिए गालिब ख्याल अच्छा है, चार को उससे दूध का दूध पानी।
2019 में आप भी उत्तर प्रदेश के प्रभारी थे, सपा बसपा का एक बहुत जबरदस्त अलायंस था, आरएलडी भी थी। इस बार उत्तर प्रदेश का नंबर कैसा दिखाई देता है?
हमें
अखिलेश जी को 79 अपना दिखाई दे रहा है।
हाँ वो ठीक है, भारतीय जनता पार्टी 2019 से ज्यादा सीटों से 2024 में उत्तर प्रदेश में आएगी।